Hello friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में मैं आपको अपने गार्डन की कुछ cutting update दूंगी जो मैंने cuttings लगाई हुई हैं रीसेंटली आपके साथ शेयर किए हुए वीडियो। उसके पहले मैं आपको दिखा रही हूँ अपने गार्डन की हालत काफ़ी ख़राब हो रखी है, क्योंकि थोड़ा कलर वलर हुआ तो इसके चलते सारे प्लांट्स ऐसे रखे गए हैं। तो फ्रेंड्स, कुछ कुछ तो मैंने सेट कर लिया, अभी मैं दिखाती हूँ। तो अभी ये देखिए, यहाँ पे रेन लिली से स्टार्टिंग कर रहे हैं। रेन लिली को तो बस बहाना चाहिए, जैसे बारिश होती है वैसे ही इसके फ्लावर खिल जाते हैं। तो हमारे यहाँ पिछले दो दिन दो दिन पहले काफ़ी तेज़ बारिश हुई थी, जिसके कारण इसमें जल्दी से कलियाँ भी बनी और फ्लावरिंग भी हो गई। तो सबसे पहले मैं आपको क्रिसंथेमम की अपडेट दूंगी। यहाँ पे देखिए, ये मैंने कुछ छोटी छोटी सी cuttings लगाई थी जब मैंने आपके साथ वीडियो शेयर किया था कि पुराने प्लांट्स को किस तरह से हम रेडी करें और cuttings उनमें से लेके मैंने लगाई थी। तो देखिए, यहाँ काफ़ी cuttings तो हमारी लग गई हैं और कुछ कटिंग ख़राब भी हुई हैं, इसलिए हमें हमेशा कटिंग ज़्यादा लगानी होती है ताकि हम जब भी कटिंग लगाएं तो कुछ कटिंग हमें उन आ, मिल पाए अच्छे से। यहाँ पे ये डहेलिया की कटिंग मैं आपको दिखा रही हूँ। इस, इस ये भी मैंने आपके साथ शेयर किया हुआ वीडियो हुआ है, इस पे वीडियो मैंने शेयर किया हुआ है, तो तभी मैंने इसकी कटिंग लगाई थी। तो देखिए, ये दो कटिंग काफ़ी अच्छे से लग गई हैं, इस पे कली भी बन गई थी तो मैंने हटा दी ताकि प्लांट सेट हो जाए। एक ये भी कटिंग देखिए, ये भी हमारी ठीक है, चल गई है। और यहाँ पे कुछ और cuttings थी जो कि ख़राब हो गई और बारिश भी हो रही थी तो मैंने निकाल दी, नहीं तो फिर दूसरी कटिंग भी ख़राब हो जाती। यहाँ पे ये तो अरबी के पत्ते हैं, मैंने एक डाल दिया था। और यहाँ पे देखिए कुछ और हमारी क्रिसंथेमम की कटिंग है, तो इनमें भी काफ़ी सारी कटिंग हमारी लग गई हैं और छोटी-छोटी सी कलियाँ भी इनमें आ गई हैं, तो मैं उन्हें हटा दूँगी। और काफ़ी cuttings हमारी कुछ चार पांच cuttings ख़राब भी हुई थी। यहाँ पे ये देखिए हमारे हिबिस्कस गुड़हल के प्लांट जो कि मैंने रिपोर्ट किए थे और रिपोर्टिंग का वीडियो शेयर किया था। रूट प्रूनिंग की थी मैंने इनकी, काफ़ी सारी रूट इनकी हटा दी थी मैंने, तो ये भी काफ़ी हेल्दी से ग्रो हो रहा है। सीज़न नहीं है इनका, इसलिए उसमें फ्लावरिंग नहीं हो रही है अभी। और यहाँ पे हमारे कुछ और क्रिसंथेमम की cuttings हैं जिन्हें मैंने अलग-अलग कलर के हिसाब से अलग-अलग पॉट में लगाया हुए हैं काफ़ी सारी, तो इनमें भी कलियाँ बनना स्टार्ट हो गई हैं। और इन सबको अब मुझे थोड़े बड़े-बड़े पॉट में शिफ्ट करना है और इनकी पिंचिंग करते रहना है। फिर हमें ये गुड़हल की कटिंग मैंने पहले लगाई थी, ये भी लग गई है। और यहाँ पे और ये देखिए क्रिसंथेमम की cuttings हैं। ये छोटे वाले जो बटन वाले क्रिसंथेमम होते हैं ना, छोटे-छोटे से आते हैं, ये वही वाले हैं, इनमें जल्दी फ्लावरिंग होती है। यहाँ पे मैंने एक डायंथस की कटिंग लगाई हुई थी। और ये जीनिया की देखिए खुद से ही सीड गिरते हैं मिट्टी में तो प्लांट निकल आए। यहाँ पे अलामंडा की कटिंग और मोगरे की कटिंग है। ये जीनिया के और भी देखिए कई सारे जहाँ तहाँ हर पॉट में निकल आए तो मैंने काफ़ी सारे एक इस बड़े से वेस्ट पॉट में मैंने लगा दिया है। और यहाँ पे मैं आपको दिखा रही हूँ, ये बोगनविला की कटिंग देखिए मैंने लगाई थी। तो ये मैंने लगाई थी रेनी सीज़न में, अगस्त में लगाई थी। तो ये भी काफ़ी अच्छे से सेट हो गई है। इसमें दो cuttings थी तो दोनों ही लग गई थी, लेकिन एक बार क्या हुआ कि मंकी ने पॉट गिरा दिया था तो मुझे लगता है ये वाली हिल के ख़राब हो गई है और रूट नहीं आई होगी इस पर इसलिए ये ख़राब हो गई है और दूसरी तो काफ़ी अच्छे से सेट हो गई है। प्योर सैंड में लगाई थी ये कटिंग मैंने, कुछ नहीं मिक्स किया था। यहाँ पे कुछ मैंने धनिया और लहसुन लगाए थे जो कि मैं हार्वेस्ट करती रहती हूँ। यहाँ पे पालक है और यहाँ पे भी पालक था जो कि मैंने कल ही हार्वेस्ट कर लिया, क्योंकि बारिशें हुई ना तो उसके बाद जब धूप निकलती है तो इनमें कीड़े लग जाते हैं। और यहाँ पे मेरे कुछ पुराने क्रिसेंथेमम के प्लांट हैं जिनमें से मैंने cuttings ले लेके लगाई हैं और इन पुराने मदर प्लांट्स जो है इन्हें मैंने ऐसे ही छोड़ दिया था, काफ़ी सारा कट कर दिया था ऊपर से सारे ही मैंने इन्हें इनको की कटिंग कर दी थी। मैंने शेयर किया हुआ है वो भी वीडियो आपके साथ। तो इन पे भी देखिए अब कलियाँ बनना स्टार्ट हो गई हैं तो पिंचिंग करना है मुझे। यहाँ पे देखिए ये हमारे क्रैनबेरी हिबिस्कस जो कि काफ़ी अच्छे से इस समय फ्लावरिंग कर रहे हैं, अभी इनका सीज़न है और मैं इस पर एक सेपरेट वीडियो डालने वाली हूँ। तो चार पांच फ्लावर मुझे इन पे डेली ही देखने को मिलते हैं। इनके फ्लावर एक ही दिन में बंद हो जाते हैं। यहाँ पे हमारे कुछ ग्लाडिया के प्लांट है और बारिश हुई थी तो ये झुके झुके से हो गए हैं। मुझे इन सबको सेट करना है। यहाँ पे हमारे मैरीगोल्ड भी देखिए फ्लावरिंग पे आ गए हैं। ये डार्क ऑरेंज वाला कलर है, अभी धूप में शायद आपको ठीक से समझ नहीं आ रहा होगा। और ये देखिए मैंने किसमें लगाया है, ये देखिए ये वेस्ट, टोटली वेस्ट चीज़ है। ये नमकीन का एक पैकेट है वन के जी का, उस पर मैंने लगाया हुआ है। दो कटिंग लगी हुई हैं, तो येलो वाले में भी फ्लावरिंग हुई थी, काफ़ी अच्छी फ्लावरिंग हुई थी, तो उसके फ्लावर मैंने पूजा के लिए ले लिए थे। यहाँ पे सनफ्लावर देखिए अपने से ही निकल आया था और ये इसका नाम अभी मुझे ध्यान नहीं आ रहा है, थोड़ा मुझे डिफ़िकल्ट लगता है इसका नाम, तो इसका नाम मैं स्क्रीन पे डाल दूँगी, आप देख लीजिएगा। और ये कॉस्मोस देखिए, ये सीड से मैंने सीड मंगाए थे तो लगाया था, फरवरी में इसके सीड लगाए थे और इनमें अब जाके फ्लावरिंग हुई है। काफ़ी अच्छे से ये ग्रोथ तो कर रहे थे समर में, लेकिन फ्लावरिंग इनमें फ़र्स्ट टाइम हुई है। शायद वो समर के नहीं winter के होंगे। यहाँ पे देखिए डहेलिया के जो मैंने आपके साथ प्लांट रेडी किए हुए थे, जिन्हें फर्टिलाइज़र दे के मैंने रेडी किया था, ये वो ही प्लांट है और कितनी तेज़ी से इनमें ग्रोथ हुई है और फ्लावरिंग भी हुई है। देखिए मैंने कल कम्युनिटी पोस्ट पे शेयर भी किया था इसका।
फ़ोटो। तो देखिए कितना बड़ा फ्लावर आया हुआ है। और बाद में फिर इनके फ्लावर और भी बड़े आते हैं। कलियाँ भी देखिए काफ़ी सारी बन गई हैं। एक प्लांट पे तो काफ़ी सारी कलियाँ बन गई हैं, लेकिन दूसरे प्लांट पे अभी कलियाँ नहीं बनी हैं, सिर्फ ग्रोथ हुई है। और मुझे लग रहा है मैं इनकी और कटिंग लगा लूँ। एक मेरा प्लांट तो पूरी तरह से मंकी ख़राब करके गए, तीन थे मेरे पास। और ये देखिए ये सिलोशिया, और ये देखिए देसी वाला, ये तो खुद से ही निकल आया था। तो काफ़ी अच्छी फ्लावरिंग हो रही है इस पर भी, काफ़ी सुंदर लगते हैं इसके फ्लावर। इसे मुर्गा फूल भी कहते हैं, कॉप्सकॉम भी कहते हैं। तो काफ़ी अच्छे लगते हैं ये, छूने में मखमली से लगते हैं। और ये देखिए बड़ा वाला सनफ्लावर, ये खुद से ही सीड गिरे थे जब मेरे यहाँ पे समर वाले प्लांट लगे थे उनमें से, तो ये निकल आए हैं। वैसे इनका सीज़न समर में ही बेस्ट रहता है। और अभी देखिए इनके प्लांट बिल्कुल भी हेल्दी नहीं लग रहे हैं। इस पर भी दो फ्लावर आए थे दूसरे वाले पॉट में भी, और इसमें भी देखिए कली बनी हुई है। तो तीन पॉट में ये लगे हुए हैं, खुद से ही निकल आए थे तो मैंने इन्हें हटाया नहीं है। और इनकी पत्तियाँ देखिए कैसे अनहेल्दी सी लग रही हैं, क्योंकि winter में ये कुछ इसी तरह से रहते हैं। तो मैंने लगाए नहीं थे, खुद से निकल आए तो फिर मैंने हटाया भी नहीं, रहने दिया इन्हें। और यहाँ पे जरबेरा देखिए, जरबेरा में ग्रोथ भी अच्छी हो गई है और इनमें अब कलियाँ भी बन गई हैं। छोटी छोटी सी कलियाँ मैंने देखी थी पॉट में एक दो जगह। ये देखिए एक ये एक ये फ्लावर भी स्पेंड हो गया बारिश में। और भी कलियाँ थी, अभी धूप में मुझे समझ नहीं आ रही हैं। ये देखिए, तो ये भी काफ़ी अच्छे से है। ये हमारे कॉस्मोस देसी वाले, ये हमारे अलमंडा, अलमंडा में भी अच्छी फ्लावरिंग और ग्रोथ हो रही है। इसकी कटिंग भी मेरी लग गई।
तो फ्रेंड्स बस यही छोटा सा अपडेट मुझे शेयर करना था cuttings का आपके साथ। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ओके।